नमस्कार दोस्तों, job updates यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। Friends, power grid corporation of India limited की तरफ से 15/11/2022 को एक वैकेंसी निकाली गई थी जो RDSS स्कीम के तहत थी, यानी डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर रिफॉर्म स्कीम के तहत, जहां पे बहुत अच्छी वैकेंसी थी। फील्ड इंजीनियर की वैकेंसी आई थी जो बीटेक के छात्रों के लिए थी, और ऐसे ही फील्ड सुपरवाइजर की वैकेंसी आई थी जो डिप्लोमा के छात्रों के लिए थी। तो फील्ड इंजीनियर में बात करें, इलेक्ट्रिकल के लिए 50 पोस्ट की वैकेंसी थी, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के लिए 15 और फील्ड इंजीनियर आईटी की बात करें तो 15 वैकेंसी यहाँ के लिए थी। फील्ड सुपरवाइजर इलेक्ट्रिकल में 480 और field supervisor electronics and communication में 240, जो कि बहुत अच्छी वैकेंसी थी। और जितने छात्र फॉर्म को अप्लाई किए थे उम्मीद था कि लगभग सभी सेलेक्ट हो जाएंगे, क्योंकि नंबर ऑफ फॉर्म यहाँ पे बहुत कम पड़ने की उम्मीद थी। अब उसका RTI Reply आ गया है जिसमें रिजल्ट्स के बारे में पूछा गया और किस पोस्ट पे कितने छात्रों ने फॉर्म को अप्लाई किया है। तो चलिए हम उस रिजल्ट को एक बार देख लेते हैं डिटेल्स में और उस पर डिस्कशन करते हैं। फ्रेंड्स, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं RTI की रिप्लाई में powergrid ने क्या जवाब दिया है। तो सबसे पहले आप देखेंगे फील्ड इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की, जिसमें 50 पोस्ट की वैकेंसी थी और कितने छात्रों ने फॉर्म अप्लाई किया है। तो यहाँ देखेंगे 409 छात्रों ने फॉर्म अप्लाई किया, यानी एक सीट पे लगभग 8 छात्र हैं। वहीं फील्ड सुपरवाइजर इलेक्ट्रिकल की बात करें तो सात सौ तिरपन छात्रों ने फॉर्म को अप्लाई किया है इस वैकेंसी के लिए, जबकि वैकेंसी की हम बात कर लें तो 480 पोस्ट की ये वैकेंसी थी। 480 पोस्ट में आप देखेंगे तो सात सौ तिरपन छात्रों ने फॉर्म को अप्लाई किया है, यानी एक सीट पे बात कर लें तो 480 से डिवाइड कर देंगे तो अप्रॉक्स 1.6 के आसपास आएगा, यानी डेढ़ दो से कम ही छात्र एक सीट पे यहाँ पे फाइट कर रहे हैं। वहीं field supervisor electronics and communication में टोटल 127 छात्रों ने फॉर्म को अप्लाई किया है, जबकि 240 सीट थी, यानी जो भी छात्र इस फॉर्म को अप्लाई किए हैं इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन ब्रांच से, ऐसे सभी छात्र सेलेक्ट हो जाएंगे यदि रिजल्ट जारी किया जाता है तो। लेकिन powergrid क्या है कि बच्चों के भविष्य के साथ खेल रही है। यहाँ पे आप देखेंगे जो इनसे रिजल्ट के बारे में पूछा गया कि date of publishing result exam के बारे में, तो इन्होंने कहा कि the query pertains the future events, यानी कि ये भविष्य का क्वेश्चन पूछा गया है जिस पे ये कोई जवाब नहीं देंगे और RTI की ये फलानवा ढेकनवा सेक्शन में नहीं आता। ये बच्चों के भविष्य के साथ सीधा सीधा ऐसा powergrid को नहीं करना चाहिए। अभी देखेंगे कि हर जोन के रीजन से अलग-अलग वैकेंसी आ रही है। साउथ के जो रीजन है एस आर वन टू वो अलग से कंट्रेक्चुअल बेस वैकेंसी निकाल चुके हैं, एन ई आर वाले अलग से निकाल लिए, इधर डब्ल्यू आर वाले अलग से कंट्रेक्चुअल वैकेंसी निकाल के अपना काम डका ले रहे हैं। लेकिन एक साल पहले जो वैकेंसी आई, आज लगभग एक साल से ज़्यादा हो गए हैं, उस वैकेंसी का अभी तक इन्होंने रिजल्ट नहीं जारी किया। और जब रिजल्ट के बारे में पूछा गया तो बड़ा गोलू मोलू टाइप का देखिए वहाँ पर उन्होंने जवाब दे दिया। और उसके बाद यहाँ पे फिर पूछा गया कि भैया एक साल कंप्लीट हो गया तो रिजल्ट कब आएगी, तो उन्होंने सीधा बोल दिया कि भैया रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा, यानी इनका यदि काम हो गया तो भैया आपका रिजल्ट गई भाड़ में, अब सिलेक्शन नहीं होने वाला। इस तरीके के इन्होंने जवाब दिया, एकदम मतलब कि बच्चों के कैरियर के साथ सीधा सीधा खिलवाड़ कर रहे हैं। यदि आपके पास रिक्वायरमेंट नहीं थी तो आपने क्यों निकाला? रिक्वायरमेंट थी तभी निकाला, लेकिन उस काम को बिना वैकेंसी के आए आपने किससे करवाया, क्यों करवाया भाई, क्यों बच्चे के साथ खेले? उसमें बच्चों का आर्थिक क्षति भी हुई, मानसिक क्षति भी हुई और शारीरिक शारीरिक क्षति भी हुई। कैसे हुई? एग्ज़ाम देने के लिए बच्चे जहाँ भी गए होंगे, ठहरना, एग्ज़ाम देना, वहाँ से लौटना, ये तो पैसे की बर्बादी हुई। उसमें के लिए जो शारीरिक श्रम किए रुकने ठहरने के लिए, वो अलग से बर्बादी, और जो तैयारी करके गए पढ़ाई के लिए, जो दिमाग में प्रेशर दिए, वो उनका मानसिक श्रम हुआ। तो इन तीनों के बेस पे छात्र यहाँ पे PGCIL के ऊपर केस भी कर सकते हैं कि भाई यदि आपकी रिक्वायरमेंट नहीं थी तो आपने वैकेंसी निकाली क्यों? खैर ये रिप्लाई आ गया है, हो सकता है कि इनके प्रोजेक्ट की रिक्वायरमेंट आ गई, बट हमको उम्मीद नहीं लगता। कुछ छात्र कह रहे थे कि result by mail one by one सबको भेजा जा रहा है, तो आप लोग भी देखते रहिए। हमको तो ऐसी कोई सूचना अभी तक नहीं मिली कि इस का रिजल्ट बच्चों को मेल के थ्रू भेजा जा रहा है, क्योंकि हमको जहाँ तक पता है कि सभी जोन अपना अलग अलग वैकेंसी निकाल चुकी हैं और उसका वैकेंसी का एग्जाम करा के ऐसे बच्चों को, एक्सपीरियंस बच्चों को अपने यहाँ का लेटर दे के बुला रही हैं। जबकि RDSS के थ्रू जिस छात्रों ने, जितने छात्रों ने फॉर्म को अप्लाई किया था, उन सभी का रिजल्ट अभी अब तक पेंडिंग है। बाकी इससे जुड़ी और जानकारी के लिए हमारे चैनल पे बने रहिएगा। जैसे भी कोई नया अपडेट्स आता है हम आपको सूचना दे देंगे। यदि वीडियो आपके काम की थी तो लाइक कर दीजिए, और यदि हमारे चैनल पे आप बिल्कुल नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।